दिल्ली के जहांगीरपुरी सांप्रदायिक हिंसा केस में 8 लोगों की जमानत रोहिणी कोर्ट ने खारिज कर दी है। आपको बता दें कि कोर्ट ने यह भी कहा है कि आरोपी जाने माने लोकल क्रिमिनल हैं और उनकी रिहाई गवाहों को डरा सकती है। इतना ही नहीं, कोर्ट के अवैध जुलूस को रोक नहीं पाने के लिए दिल्ली पुलिस को भी फटकार लगाई। गौरतलब है कि रामनवमी के जुलूस के दौरान जहांगीरपुरी इलाके में हुई हिंसा में 20 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। इस हिंसा में 8 पुलिसकर्मी और एक नागरिक घायल हुआ था। बाद में पता चला कि जुलूस पुलिस की अनुमति के बिना निकाला गया था। इसके साथ ही मुस्लिम समुदाय के बीच पुलिस की मौजूदगी में ही कहासुनी हुई थी। अदालत ने यह भी कहा है कि अवैध जुलूस को रोकने और भीड़ को तितर-बितर करने की बजाय पुलिस अधिकारी जुलूस के साथ थे। दिल्ली पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी दीपेंद्र पाठक ने कहा कि कानून व्यवस्था बनाए रखना पुलिस की जिम्मेदारी है। अगर कोई स्थिति संवेदनशील है और वहां भीड़ है तो हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि स्थिति और खराब ना हो। इसलिए हमारे पास पर्याप्त पुलिसकर्मी थे और हम कम समय में हालात को कंट्रोल करने में सफल रहे। कोर्ट ने दोषी अधिकारियों पर जवाबदेही करते हुए जांच के आदेश भी दिए हैं ताकि भविष्य में ऐसी घटना।